बूद इमनिंग एवरीवन नाओ इन दिस वीडियो वेहवर डिसकस अबाउटिकल 165 यह रिप्रिजेंट दा आडवोगेट जोनल ओफ ता इस जासी कि अडवोगेट जोनल ओफ पर प्रेजिडेंट होता है वैसे ही अटर्नी जैसे मने अटर्नी जोनल पड़ा था सेंटर ले प्रिजेंट करते हैं तो मिसके सबसे पहले अपॉइंटमेंट देखेंगे इनको पॉइंट करते हैं गुवर्नर और यह इनके लिए कुछ क्वालिफिकेशन से ही मस्ट बे सिडिजन ओफ इंडिया ही मस्ट हाव हैल्ड जुडिशल ऑफिस फोर 10 यह और बीन एडवोगेट आफ हाई कोट यह फिर वो तो 10 साल के लिए जुडिशल कोई ओफिस खोल्ड के होना चाहिए या फिर वो एडवोगेट होने चाहिए हाई कोट के 10 साल के लिए और यह क्वालिफाइड टू बी अपॉइंटिड ऐज जज को यह और यह अपना होल्ड करते हैं ओफिस दूरि अपने ओफिस को होल्ड कर सकते हैं और यह रिमूव भी किया जाते हैं तो भी गवर्णर के द्वारा अगर इनको रिजाइनेशन देना है तो भी गवर्णर को देंगे उसके बाद एक पॉइंट आता है को जहां पर जैसे अगर सरकार गवर्मेंट चेंज होती है तो उसको र इमुनेरेशन होगी यह सेलरी जवियारा होगी एड़ोकेट जनरल की वह भी गवर्णर ही डिसाइड करता है इनकी कुछ जूटी और फंक्शन्स हैं यह एडवाइस करते हैं गवर्मेंट ऑफ स्टेट को कुछ लीगल मैटर्स के ओपर जो रैफर के जाते हैं उन्हें गव और लोग के दिवारा देगे हैं कुछ राइट्स बताये गए हैं इनके पास कुछ राइट्स हैं कि हर अपनी स्टेट की जिस स्टेट के एडवोकेट जनरल है उनके अंदर ओडिनेंस किसी भी कौर्ट में जाके ओडिनेंस कर सकते हैं उसके बाद इनको बोलने का अधिकार है यह प्रसीडिंग्स के अंदर दोनों हाउसिस के प्रसीडिंग में भाग ले सकते हैं स्टेट लेजिसलेचर में और किसी भी कौमेटी के अंदर ले सकते हैं लेग और ही में भी नेम्ड अजम मेंबर इन स्टेट लेजिसलेचर विदाउट राइटिंग तू वोट मेंब